हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उज्जवल रवि और आप देख रहे हैं Gyan Churan. खबर तो आप लोगों को पता ही होगा कि जर्मनी अपना लेपर्ड टू टैंक यूक्रेन को देने को राजी हो गया है। तो आप कहेंगे कि अमेरिका अपना अब्राहम टैंक दे रहा है कि नहीं? क्योंकि जर्मनी ने पहले ही कहा था कि जब तक अमेरिका अपना टैंक नहीं देगा तब तक जर्मनी भी अपना टैंक नहीं देगा। तो आपको बता दूं कि अमेरिका भी अपना टैंक देने को राजी हो गया है। अमेरिका जहां 31 टैंक यूक्रेन को दे रहा है, वहीं जर्मनी 14 टैंक यूक्रेन को दे रहा है। यूके पहले ही बोल चुका है कि वह यूक्रेन को 10 से 14 टैंक देगा, तो उतने ही टैंक पोलैंड भी देने की बात कर रहा है। और पोलैंड ने बोला है कि वो यूक्रेन को टैंकों की रख रखाव और मरम्मत में मदद करेगा। और इन सबको मिला दिया जाए तो भी इनकी संख्या 100 के नीचे ही रह जाती है। और आपको बता दूं कि यूक्रेन ने इनसे 300 टैंक मांगे हैं। एक आर्मर्ड डिवीजन में 300 टैंक होते हैं। और आपको पता होना चाहिए कि यूक्रेन ने खुद स्वीकारा है कि एक रशियन टैंक जो कि T90 है को मारने में उनके तीन टैंक मर जाते हैं। मतलब NATO कंट्री जो टैंक यूक्रेन को दे रही है, शायद ही इससे कुछ फायदा यूक्रेन को हो। रूस इन टैंकों को मारकर गिरा देगा, क्योंकि T90 tank भी वर्ल्ड की बेस्ट टैंक है। जहां T90 की पूरी सेना खड़ी है, वहीं NATO के 100 से भी कम टैंक क्या कर लेंगे। यूक्रेन का कहना है कि वह इन टैंकों से क्रीमिया को वापस लेगा, जो कि साल 2014 से रसिया का हिस्सा है। आपको पता होना चाहिए कि यूक्रेन में तीन जगह वार जोन बने हुए हैं, जहां ईस्ट यानी कि डोनेस्क में रशियन सेना आगे बढ़ रही है, वहीं नॉर्थ यानी कि लुहांस्क और साउथ यानी कि जैपुर्जिया में यूक्रेनी सेना का प्लान है कि वह यहां से रशियन सेना को पीछे धकेले, जो कि बहुत मुश्किल है, क्योंकि रशियन का यहां बहुत दिनों से कब्जा है और यहां अब रशियन सेना अपने तरह से वार फ्रंट खोलेगी, जिससे सिंपल सी बात है कि रसिया को ही फायदा होगा। और आपको बता दूं कि जर्मनी रसिया से अपने रिश्ते ज्यादा खराब नहीं करना चाहता है। उसका कहना है कि हमने अगर टैंक यूक्रेन को दिया और उसने उस टैंक से रशियन टेरिटरी पे हमला कर दिया तो कहीं रसिया ये ना समझ ले कि ये हमला यूक्रेन ने नहीं NATO ने किया है और हम इस युद्ध में बेवजह के धकेल दिए जाएं। और अमेरिका और जर्मनी के डरने का दूसरा कारण है उनके टैंक, क्योंकि उनको भी पता है कि उन्होंने बहुत ही कम संख्या में यूक्रेन को टैंक दिया है। ऐसे में उनके टैंक जब मारकर गिरा दिए जाएंगे तो उनके टैंक को कौन खरीदेगा, उनको इसका खरीदार नहीं मिलेगा। अमेरिकन टैंक अब्राहम तो युद्ध में जा भी चुका है, सीरिया और अफगानिस्तान में, पर लेपर्ड अभी तक युद्ध में नहीं गया है और अमेरिकन टैंक भी अभी तक किसी अपने बराबर वाले के सामने युद्ध में नहीं उतरा है, क्योंकि रसिया के पास भी T90 tank है। इनको डर है कि इनका टैंक मारकर गिरा दिया जाएगा तो इसका मार्केट खराब हो जाएगा, फिर इनका टैंक कौन खरीदेगा। आपको बता दूं कि पश्चिम का सबसे बड़ा इंडस्ट्री वेपन इंडस्ट्री है। बाकी आप क्या सोचते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। Thank you दोस्तों, please like share and subscribe.